हेलो एवरीवन, आज का हमारा चैप्टर है सामान्य अर्थव्यवस्था। इसमें हम सबसे पहले इसका परिचय देखेंगे कि हमारी अर्थव्यवस्था है क्या या अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं। जैसा कि आप जानते हो कि हमें प्रतिदिन का जो हमारा जीवन होता है उसमें हमारा जीवन यापन करने के लिए कई तरह की वस्तुओं और सेवाओं की हमें ज़रूरत होती है। सेवाओं में जैसे यातायात के साधन हो गए, बस हैं, ट्रेनें हैं, ये सब, और सेवाओं में डाक सेवा है या चिकित्सक या शिक्षक की जो सेवाएँ हैं वो सब टीचर्स जैसे होते हैं, तो ये इन्हें क्या कहते हैं, सेवाएँ कहते हैं। डॉक्टर्स, टीचर्स, ये सभी क्या कर प्रोवाइड करवाते हैं, सेवाएँ प्रोवाइड करवाते हैं। तो एक समाज में लोगों को जीने रहने के लिए वस्तुओं और सेवाओं की आवश्यकता होती है, उनकी ज़रूरत होती है। एक व्यक्ति को अनेक चीज़ों की ज़रूरत होती है, लेकिन उसके पास सभी चीज़ें नहीं होती हैं, सभी वस्तुएँ वो खुद नहीं बना सकता है। एक कृषक परिवार के पास भूमि का टुकड़ा हो सकता है, उसके पास थोड़ा अनाज या बैल आदि हो सकते हैं या कुछ ज़मीन हो सकती है। किसी के पास कोई भी सामान हो सकता है, लेकिन उसके पास सभी सामान नहीं हो सकते हैं। तो अपने उत्पाद के एक अंश का प्रयोग करके ऐसी अन्य वस्तुएँ जो है, वस्त्र, आवास आदि वस्तुएँ प्राप्त कर लेते हैं, बदले में अपना जो सामान है वो उन्हें दे देते हैं। जैसे आपके पास एक्स्ट्रा गेहूँ है, आप जितना अपना उपयोग करेंगे उतना रख लेंगे, बाकी गेहूँ के बदले आप अन्य सामान ले सकते हो, कपड़ा ले सकते हो, डाक सेवाएँ हैं, डॉक्टरी सेवाएँ हैं, पढ़ाई कर सकते हो। तो इस गेहूँ को आप जब बेचेंगे तो बदले में जो मौद्रिक पैसा आएगा, धन आएगा, उससे आप अपना सामान खरीद सकते हो। इसी प्रकार अन्य सेवाओं और वस्तुओं में भी हम देख सकते हैं। अध्यापिका विद्यालय में छात्रों को पढ़ाकर रुपए कमा सकती है, जिसका उपयोग वह अन्य वस्तुओं को खरीदने में कर सकती है जिनकी उसे आवश्यकता है। इसी प्रकार मजदूर है तो वह भी काम करेगा और धन कमाएगा और अपनी आवश्यकताएँ पूरी कर लेगा। आप सभी को पता है कि हमारी आवश्यकताएँ अधिक होती हैं, यानी कि हमारी ज़रूरतें ज़्यादा होती हैं और उनकी पूर्ति करने के लिए हम उनके पास असीमित संसाधन नहीं होते हैं। यानी कि सबसे बड़ी यहाँ पर मनुष्य के सामने क्या बात आती है कि उसके पास उसकी आवश्यकता को पूरा करने के लिए सीमित संसाधन जो हैं वह होते हैं, सीमित संसाधन होते हैं और आवश्यकताएँ अनंत हैं। उनकी पूर्ति करने के लिए हमारे पास पूर्ति करने के साधन जो हैं वो है सीमित हैं। यहाँ कृषक परिवार जितना अनाज पैदा कर सकता है उसकी मात्रा उसे प्राप्त संसाधनों की मात्रा के द्वारा नियंत्रित होती है। यानी कि जो उसे मिला है, वो जैसे उसके पास लिमिटेड भूमि है तो वह लिमिटेड ही अनाज उत्पन्न कर सकेगा। भूमि यहाँ पर क्या है, संसाधन है।
यानी कि हमारी जो भी उत्पादन करने की क्षमता है वह किस पर डिपेंड करती है? हमें प्राप्त हुए संसाधनों पर, रिसोर्सेस पर। हमें जो रिसोर्सेज उपलब्ध हैं उन्हीं पर हमारा पूरा जो है टिका हुआ है कि हम कितना उत्पादन कर पाएँगे। यहाँ पर आप देखिए कि जो संसाधन होते हैं वह सीमित है और इस प्रकार से हमें उपलब्ध वस्तुओं और जो हम, जो भी हमारे पास संसाधन हैं उन सबको हमें इस प्रकार से चुनना होता है ताकि हम अपनी जो चीज़ें हैं, आवश्यकताएँ हैं, उन्हें अधिक से अधिक प्राप्त कर सकें। उदाहरण के लिए यदि एक परिवार जो है बड़ा घर लेना चाहता है तो उसे कुछ एकड़ खेती योग्य ज़मीन खरीदने का अपना विचार त्याग देना पड़ेगा। यदि उसे अपने बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा चाहिए तो उसे कुछ लग्जरी गुड्स को त्यागना पड़ेगा, विलासिताओं को त्यागना पड़ेगा। तो ये उसका क्या हो गया? त्याग हो गया। जब वो कुछ भी कार्य करना चाहेगा तो हो सकता है उसके बदले में उसे कोई त्याग करना पड़े। समाज के अन्य व्यक्तियों के संदर्भ में भी हम यही बात कह सकते हैं, सभी को किसी न किसी एक वस्तु के लिए, एक वस्तु को प्राप्त करने के लिए दूसरी वस्तु को त्यागना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? दूसरी वस्तु को त्यागना पड़ता है। और ये किस कारण से है? ये है लिमिटेड रिसोर्सेज के कारण, क्योंकि हमारे पास संसाधन जो है वो बिल्कुल सीमित हैं। और यही बात समाज के हर इंसान पर लागू भी होती है। सामान्यतः समाज का हर व्यक्ति जो है किसी न किसी वस्तु या सेवा को उत्पन्न कर रहा होता है। नॉर्मली हम या तो कोई वस्तु बना रहे हैं यानी कि प्रोडक्शन कर रहे हैं, या फिर हम कोई जॉब कर रहे होते हैं मोस्टली, या क्या कर रहे होते हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं, या तो फिर हम कोई जॉब कर रहे हैं। तो सामान्यतः ये बात होती है। उसके बाद लोगों को सीमित संसाधन जो हैं उनमें वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन के लिए करना होता है। अपना चुनाव उन्हें करना होता है कि जो संसाधन उन्हें मिले हैं उसको किस प्रयोग में लगाएँ। समाज के संसाधन का किसी भी रूप में विनिधान करने के फलस्वरूप विभिन्न वस्तुओं और सेवाओं के विशिष्ट संयोजन का उत्पादन होता है। इस प्रकार उत्पादित वस्तुओं तथा सेवाओं का समाज के बीच में वितरण करना होता है। समाज के सामने सीमित संसाधनों का विनिधान तथा वस्तुओं और सेवाओं के अंतिम मिश्रण का वितरण, ये दो मूल आर्थिक समस्याएँ हैं। देखो हमारे सामने दो मूलभूत समस्याएँ हैं। पहली समस्या क्या है कि हमारे पास जो संसाधन उपलब्ध हैं उनमें से हम चुनाव कैसे करें। दूसरा, वस्तुओं और सेवाओं के अंतिम मिश्रण का वितरण कैसे करें।
जिनका समाज सामना करता है। वस्तु और सेवाओं का वितरण क्या है कि हम कौन सी वस्तु बनाने के लिए किस वस्तु का त्याग करें। जैसे कि पहले हमने बताया था कि बच्चों की शिक्षा के लिए हमें लग्जरी गुड्स का त्याग करना पड़ेगा। तो ये समस्या क्या कहलाती है? मूलभूत आर्थिक समस्याएँ कहलाती हैं दोनों। समाज के विषय में हमने अभी तक जो कुछ पढ़ा जो है उसके संदर्भ में अर्थशास्त्र के मूलभूत विषयों पर चर्चा करेंगे, जिनमें से हमारी आगे की जो बुक है उसमें हम ये देखेंगे। तो जो अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएँ हैं वो क्या हैं? अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याओं की बात करते हैं। अभी हमने देखा कि हमारे पास सीमित संसाधन है, तो इसलिए हमें क्या करना होता है कि एक वस्तु प्राप्त करने के लिए कई बार दूसरी वस्तु को त्याग करना होता है, क्योंकि हमारे पास सीमित है जो भी है उपलब्ध है, हाँ, उस वस्तु को प्राप्त करने के लिए। वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन यानी प्रोडक्शन, विनिमय यानी उसे उन्हें आवंटित करना और उपभोग जीवन की आधारभूत आर्थिक गतिविधियों के अंतर्गत आते हैं। हम कंज्यूम करते हैं और डिस्ट्रीब्यूशन, विनिमय क्या कहलाता है? डिस्ट्रीब्यूशन, प्रोडक्शन। ये क्या होता है? तीनों क्रियाएँ होती हैं, मानव की आर्थिक गतिविधियाँ होती हैं, यानी कि धन से संबंधित क्या होती हैं? गतिविधियाँ करते करते हैं मनुष्य। या तो वो कुछ प्रोड्यूस करेगा, डिस्ट्रीब्यूशन करेगा या कंज्यूम करेगा। ये सब क्या है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, जो आर्थिक गतिविधियाँ जिन्हें कहा जाता है। प्रत्येक समाज में जब ये कार्य होते हैं तो संसाधनों की कमी होती है। अब जैसे हमारे पास लैंड जो है वो लिमिटेड है, बिल्कुल लिमिटेड है, जितनी भूमि है उतनी ही रहेगी, उसको हम बढ़ा नहीं सकते हैं। और यही जो होता है इसमें चयन की समस्या को जन्म देता है कि हमें चुनना होगा कि हमारी भूमि को हम किस उपयोग में लें। और भी संसाधन होते हैं, लेकिन हमें, हम यहाँ पर केवल भूमि की बात कर रहे हैं। तो अगर सीमित है भूमि, हमारे पास कुछ प्लॉट्स हैं, तो भी हमें अगर छोटे संक्षेप रूप में देखें तो भी उसे में हमें चयन में करना होगा कि ये इस किसी कार्य से, इस भूमि से क्या करवा, कार्य करवाया जाए। और अगर बड़े लेवल की बात करें तो भी भूमि सीमित है और संसाधन जो है वो दुर्लभ हैं, अर्थव्यवस्था में दुर्लभ होते हैं। दूसरे समा शब्दों की बात करें तो हमें निर्णय करना होता है कि जो दुर्लभ संसाधन है उसका किस प्रकार से हम उपयोग करें। तो सबसे पहला प्रश्न आ जाता है कि किन वस्तुओं का उत्पादन करें और कितनी मात्रा में करें। प्रोडक्शन के बारे में क्या होता है कि हम क्या तो बनाएं। सबसे पहले जो हमारी समस्या होती है वह ये होती है कि हम क्या बनाएं और कितनी मात्रा में बनाएं, इसका हमें निर्णय करना होता है। ये सबसे बड़ी समस्या होती है कि क्या प्रोड्यूस करें जिससे हमें जो संसाधन मिले हैं उनका हम अधिक से अधिक उचित उपयोग कर सकें।
अब देखो, मान लो कोई भी जो हमारे पास अधिक खाद्य पदार्थ, वस्तुओं या आवास का निर्माण किया जाए अथवा विलासिता की वस्तुओं का अधिक उत्पादन करें, ये हमारा निर्णय हमें लेना होता है। तो जब निर्णय की समस्या जो होती है हमारे सामने कि क्या वस्तु बनाएँ, सबसे पहली ये केंद्रीय समस्या है हमारे सामने अर्थव्यवस्था की। उसके बाद जो है दूसरी समस्या होती है कि इन वस्तुओं का उत्पादन कैसे करें, वस्तुओं का उत्पादन कैसे करें, किस किस वस्तु या सेवा में किस किस संसाधन की कितनी मात्रा लगाएँ। भूमि, पूंजी, श्रम, साहस। देखो चार संसाधन होते हैं, भूमि, पूंजी, श्रम और साहस। टोटल हमारे पास चार संसाधन होते हैं, रिसोर्सेज होते हैं ये। इन चारों को मिलाकर के हम कोई भी प्रोडक्शन करते हैं। क्या करते हैं? चारों को मिलाकर के कोई भी प्रोडक्शन हम करते हैं। यहाँ पर आप देखो, अब हमारे सामने ये समस्या आती है कि भूमि ज़्यादा लगाएँ, पूंजी ज़्यादा लगाएँ या श्रम ज़्यादा लगाएँ या साहस ज़्यादा लगाएँ। जो व्यक्ति इन सब इस समस्या को अच्छे से हल कर लेता है वही उत्पादन के क्षेत्र में सफल हो जाता है, यानी उसे लाभ मिलता है, प्रॉफिट उसे मिलता है। तो ये भी हमारी अर्थव्यवस्था की एक समस्या है कि how to produce the goods, या हम अपनी वस्तुओं का उत्पादन कैसे करें। ये दो समस्याएँ हो गई, क्या बनाएँ और कैसे बनाएँ। फिर एक समस्या आती है कि इन वस्तुओं का उत्पादन किसके लिए करें। अब हमने प्रोडक्शन तो कर लिया, लेकिन हमें ये पता नहीं है कि किसके लिए हम ये सामान बनाएँ, कौन हमारी वस्तु को खरीदेगा, कौन हमारी वस्तु को खरीदेगा। तो ये एक समस्या है। अभी उसके बाद जो है यहाँ पर देखो उदाहरण बताया है कि जो अर्थव्यवस्था में दुर्लभ जो संसाधन हैं उनके विनिधान से विभिन्न वस्तुओं और सेवाओं के विशिष्ट संयोग उत्पन्न होते हैं। क्या चीज़ है देखो, आप समझने की कोशिश करना। हाँ, संभावनाएँ हैं A B C D E. अब आप जीरो अनाज उगाइए या तो दस कपास उगाइए। एक अनाज उगाएँगे तो आपको कपास छोड़नी पड़ेगी, जब ये बढ़ाएँगे तो ये कम करना होगा, इसको और बढ़ाएँगे तो ये और कम करना होगा, ये इसको और बढ़ाएँगे तो इसको और भी कम करना होगा, और इसका प्रोडक्शन और बढ़ाएँगे तो इसको और भी कम करना होगा। तो ये इसे क्या कहते हैं, उत्पादन संभावना वक्र कहा जाता है। इस तरह का अगर हम इसे कर्व में बताएँ तो इधर से यदि हम कपास देखें, ये जीरो, ये वाई और एक्स। अगर हम इधर से अनाज की बात करते हैं तो जब हम अनाज को ज़ीरो उगाएँगे तो कपास ज़्यादा उगा सकते हैं। इसी प्रकार से जब कपास को कम कर देंगे तो अनाज को बढ़ाएँगे, ये कम हो गया। कपास को और कम कर देंगे तो अनाज को और बढ़ा सकते हैं। ये जो सारे हमें पॉइंट्स मिलेंगे, यदि इनको हम मिला दें तो ये क्या हो गया हमारा उत्पादन संभावना वक्र, यानी कि इन इन पर हमारे प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी है। या तो हम इसको इतना बनाएँ या इसको, इसका त्याग करेंगे तो ये बढ़ता जाएगा, इसका त्याग करेंगे तो ये बढ़ता जाएगा। इस प्रकार का जो हमारा कर्व होता है उसे क्या कहते हैं, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व, पीपीसी हम इसे कहते हैं, या कई बार हमें इसे पीपीएस भी बोल देते हैं। प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी सेट इसे कहा जाता है। उसके बाद आप ये देखिए, ये यहाँ पर आपका पीपीसी बनाया गया है कपास का और अनाज के बारे में। ये भी संभावना है कि आप यहाँ पर बनाओ या यहाँ या यहाँ या यहाँ, लेकिन जैसे जैसे आप कपास को कम करोगे तो अनाज बढ़ता जाएगा, अनाज को कम करोगे तो कपास का उत्पादन बढ़ता जाएगा। यानी कि प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटीज़ को दिखाता है ये वाला कर्व। ये कर्व किसको दिखाता है? प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी को दिखाता है। और जिन उत्पादन अर्थव्यवस्था के संसाधनों का पूर्ण रूप से जो हम उपयोग करेंगे उस पे हमें जो प्रोडक्शन मिलेगा उसके ये विभिन्न संयोग हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं, ये उनके क्या हैं, उसके विभिन्न संयोग हैं। ये जो होता है सीमांत उत्पादन संभावना वक्र के ठीक नीचे स्थित कोई बिंदु, अगर यहाँ पर कोई पॉइंट है तो वो किसको दिखाएगा, वो इसको दिखाएगा कि उन संसाधनों का पूरा उपयोग नहीं किया गया है। इसी तरह से यदि इसका, इसके बाहर यदि हम हैं तो उनका अधिक उपयोग किया गया है। यदि हम किसी एक वस्तु की अधिक मात्रा प्राप्त करना चाहते हैं तो अन्य वस्तुओं की कम मात्रा मिलेगी। जैसे कि मैंने अभी बताया, अनाज को कम करेंगे तो कपास ज़्यादा मिल जाएगी, इसको कम करेंगे तो ये ज़्यादा हमें मिल जाएगी। तो जो हमें एक इकाई इसकी बनाने के लिए जो त्याग करना पड़ता है इसका, ये जो यहाँ पर आपको त्याग दिख रहा है वो यदि हमें करना पड़ रहा है तो आप देखो, मैं आपको बताती हूँ अवसर लागत किसे कहते हैं। यहाँ समझ लीजिए आप, अवसर लागत इसे कहते हैं। जब हमने, जब हम यहाँ से यहाँ आते हैं तो ये हमें कपास को छोड़ना पड़ा इस इतने अनाज को बनाने के लिए, तो ये इसकी क्या हो गई, अवसर लागत हो गई। ये वाली क्या हो गई, इसकी अवसर लागत हो गई। इतने सारे अनाज को अधिक उगाने के लिए हमें क्या त्याग करना पड़ा, ये, तो इसे क्या कहते हैं, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या अवसर लागत हम कहते हैं।
इसी प्रकार से और अनाज को बढ़ाएँगे तो हमें फिर से और त्याग करना पड़ेगा, ये इसके अवसर लागत हो गई। तो हर इकाई को बनाने के लिए जो हमें वस्तु छोड़नी पड़ती है, त्याग करनी पड़ती है, उस इकाई की जो लागत होती है उसे हम क्या कहते हैं, अवसर लागत कहते हैं। और यही जो है आप यहाँ पर देखो, बहुत सी उत्पादन संभावनाओं में से किसी एक का चयन करना ही अर्थव्यवस्था की सबसे बड़ी समस्या है। ये देखो आपका ये जो कर्व था ना, इस पे बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि आप कितना क्या बनाओगे। पूरी इकोनॉमी की बात करें तो अब इसमें से हम क्या चुने, ये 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 हमारे सामने ये समस्या सबसे बड़ी होती है कि हम इसके कौन से बिंदु पर अपनी अर्थव्यवस्था को लेकर के आएँ। इसके बाद आप ये देखिए, यहाँ आ जाइए, केंद्रीकृत जो योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था होती है के अंतर्गत सरकार या केंद्रीय सत्ता उस अर्थव्यवस्था के सभी महत्वपूर्ण क्रियाकलापों की योजना बनाती है। यानी कि जो भी हमारी आर्थिक क्रियाएँ हैं, प्रोडक्शन है, कंजम्पशन है, डिस्ट्रीब्यूशन है, ये सब क्या होती हैं, आर्थिक क्रियाएँ होती हैं। यानी कोई हम सामान बना रहे हैं या कोई सामान का उपयोग कर रहे हैं या उसे कैसे वितरित कर रहे हैं, तो ये सारा क्या होता है, ये होती है हमारी आर्थिक समस्याएँ। इन सब पर सरकार का नियंत्रण होता है। तो वो क्या होती है, केंद्रीकृत योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था। इन सभी क्रियाकलापों की योजना कौन बनाता है, सरकार बनाती है। वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन, विनिमय तथा उपभोग से संबंध सभी महत्वपूर्ण निर्णय सरकार के द्वारा लिए जाते हैं और केंद्रीय सत्ता संसाधनों का विशेष रूप से विनिधान करके वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम संयोग प्राप्त करने का प्रयास करती है। कैसा प्रयास करती है, जो पूरे समाज के लिए वांछनीय हो। क्या हो, अब देखो पूरे अर्थव्यवस्था के सामने ये समस्या है कि कौन सा संयोग चुने। इसका काम कौन करता है, सरकार करती है। ये निर्णय कौन करता है, सरकार करती है। और कौन सा निर्णय सरकार करती है, जो सारे समाज के लोगों के लिए, सभी लोगों के लिए अच्छा हो, वांछनीय हो, यानी सभी के लिए लाभकारी हो, ऐसा सरकार कोशिश करती है। और ये उदाहरण के लिए दिए पाया जाता है कि कोई ऐसी वस्तु या सेवा जो पूरी अर्थव्यवस्था की सुख समृद्धि के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, तो जैसे शिक्षा है, स्वास्थ्य है, तो उसे क्या करती है सरकार, उत्पादन करने के लिए प्रेरित करती है, या फिर सरकार खुद ऐसी वस्तुएँ बनाने लग जाती है ताकि लोग जो हैं उसका फ़ायदा ना उठा सकें। यानी सरकार उसका नियंत्रण क्या कर देती है, अपने हाथों में ले लेती है। ये हो गई एक प्रकार की अर्थव्यवस्था। दूसरी प्रकार की अर्थव्यवस्था होती है बाजार अर्थव्यवस्था। बाजार अर्थव्यवस्था में क्या होता है, देखो बाजार अर्थव्यवस्था में क्या होता है? मांग और पूर्ति जो होती हैं वो स्वयं अपनी कीमत को निर्धारित कर लेती हैं। सबसे बड़ी इसमें याद करने की बात क्या है? हाँ, वस्तु की मांग और पूर्ति, ये डिमांड कर्व होता है, ये सप्लाई कर्व होता है। जैसे जैसे मांग और पूर्ति बदलती जाएंगी वो अपनी कीमत खुद निर्धारित कर लेंगी। यहाँ पर आप खुद ये देखिए कि बाजार अर्थव्यवस्था में सभी आर्थिक क्रियाकलापों का निर्धारण बाजार की स्थितियों के अनुसार होता है। यानी कि बाजार में सप्लाई कैसी है और बाजार में डिमांड कैसी है, इसके आधार पर ही हमारे P D S P D C depend करते हैं। प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन एंड कंजम्पशन, ये सारे क्या हैं? आर्थिक क्रियाएं हैं। ये सब किस पे डिपेंड करता है कि हमारे बाजार की शक्तियाँ कैसी हैं, सप्लाई की पावर्स कैसी हैं, डिमांड की पावर्स कैसी हैं। जहाँ पे डिमांड एंड सप्लाई इक्वल हो जाएंगे वहीं पर इक्विलिब्रियम हो जाएगा। तो बाजार अपनी खुद की निर्णय खुद करता है मांग और पूर्ति की शक्तियों के आधार पर। जो शक्तियां हैं वही निर्धारित करती हैं। यहाँ पर आप देखो, बाजार व्यवस्था में प्रत्येक वस्तु तथा सेवा सेवा जो है उसकी एक तय कीमत होती है जिस पर क्रेता एवं विक्रेता में सहमति हो जाती है। यानी कि कोई वस्तु जो बेचना चाहता है कितने रुपए में बेचना चाहता है वो, और दूसरा जो खरीदने वाला होता है कितने रुपए में लेना चाहता है, तो दोनों की जब सहमति हो जाती है तो एक जो कीमत तय हो जाती है। जैसे डिमांड एंड सप्लाई जहाँ पर इक्वल हो जाएंगी तो उसकी कीमत तय हो जाएगी, प्राइस तय हो जाएगी वस्तु की। यहाँ पर ये मान लो प्राइस है, ये क्वांटिटी है, तो प्राइस कौन तय करता है? दोनों क्रेता और विक्रेता जब सहमत हो जाते हैं, सप्लायर और डिमांड करने वाला जो है दोनों जो हैं सहमत हो जाते हैं तो एक कीमत तय कर लेते हैं। औसतन समाज किसी वस्तु या सेवा का मूल्यांकन करता है, कीमत उसी पर आधारित होती है। यदि क्रेता किसी वस्तु की अधिक मांग करते हैं तो उस वस्तु की कीमत बढ़ जाएगी। मान लो डिमांड बढ़ गई, डिमांड कर्व को ऊपर शिफ्ट कर देते हैं तो यहाँ देखो प्राइस अपने आप बढ़ जाएगा, क्वांटिटी डिमांडेड बढ़ जाती है तो प्राइस अपने आप बढ़ जाएगा। और अगर अगर हम बात करें डिमांड कम होने की तो आप देखिए मांग कम होने पर क्या होगा।
मांग कम होने पर ये हमारा डिमांड कर्व है और ये हमारा सप्लाई कर्व है। अगर किसी वस्तु की मांग कम हो जाती है तो उसकी प्राइसेस भी गिर जाती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइसेस को गिरा हुआ देख सकते हो। पहले ये प्राइस है और अब ये वाली प्राइस है। यहाँ पर वस्तु जो है पहले से ज़्यादा मांगी जा रही थी और यहाँ पर डिमांड कर्व को आप शिफ्ट करके देखिए, ये सप्लाई कर्व है और ये डिमांड कर्व है। यहाँ पर जैसे ही आपने मांग को बढ़ाया या कम किया तो प्राइसेस कम हो जाएंगे और अगर ज़्यादा हो गई तो अपने आप इंक्रीज़ हो जाएंगे। ये वाला डायग्राम है जो मैं आपको यहाँ पर एक बार फिर से बता देती हूँ। ये देखिए, ये हमारी ये मांग है, आ, ये बढ़ी हुई मांग है डी डी वन और ये वाली डी टू, यानी कि हम यहाँ से देखते हैं ये हमारा सप्लाई कर्व है। अगर सप्लाई एक, एक ही है तरह की है यानी चेंज नहीं हो रही है तो पहले ये कीमत है, देखो यहाँ पर ये प्राइसेस हैं वस्तु की और ये क्वांटिटी है। अगर मांग बढ़ गई, क्वांटिटी डिमांड जो है वो बढ़ गई तो हमारे प्राइसेस इंक्रीज़ हो जाएंगे, पी वन हो जाएगा, प्राइस भी इंक्रीज़ हो जाएगा। और अगर आ, मांग वक्र नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाता है तो यहाँ देखो मांगी गई वस्तु की मात्रा कम हो गई तो यहाँ पर प्राइसेस भी डाउन हो जाएंगे। तो इसी तरह से आ, कौन तय करता है, डिमांड एंड सप्लायर, सप्लाई जो है वो तय करती है कीमत को। उसके बाद सकारात्मक और आदर्शात्मक अर्थशास्त्र। यहाँ पर जो समस्याएं होती हमारी अर्थव्यवस्था की, जो केंद्रीय समस्या होती है अर्थव्यवस्था की केंद्रीय जो समस्या है, अभी बताया था क्या समस्याएं हैं, हमने बात की थी कि क्या बनाया जाए, कैसे बनाया जाए, तो उसको सुलझाने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं। जब हमारे सामने कोई समस्या होती है तो आपको पता है कि हमारे समाधान भी उसके कई सारे होते हैं। उसी प्रकार से कोई इकोनॉमी जो होती है उसके सामने भी बहुत सारे तरीके होते हैं कि हम अपनी समस्या का कैसे समाधान करें। तो इस कारण समझना अत्यंत जरूरी है कि वैकल्पिक क्रियाविधियों में से कौन सी क्रियाविधि विधि किस अर्थव्यवस्था की दृष्टि से सामान्यतः अच्छी रहेगी। हम ये चुनाव करते हैं कि कौन सी विधि अच्छी रहेगी। प्रायः सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण तथा आदर्शात्मक आर्थिक विश्लेषण के आधार पर हम इसका अंतर कर सकते हैं कि क्या हम किसी क्रियाविधि के अंतर्गत होने वाले कार्य का पता लगाने का प्रयास कर रहे हैं अथवा मूल्यांकन का।
सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण जो होता है, उसमें हम यह स्टडी करते हैं कि विभिन्न क्रियाविधियाँ किस प्रकार कार्य करती हैं। और आदर्शात्मक जो होता है, उसमें हम ये देखते हैं कि क्या ये विधि हमारे अनुकूल है। तो एक तो होता है वास्तविक, कि वास्तव में ये घटना हो रही है, यानी कि वह किस प्रकार की जो क्या है, वह है ये क्रियाविधि किस प्रकार काम करती है, तो वो होती है सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण। और आदर्शात्मक जो होता है उसमें हम देखते हैं कि क्या होना चाहिए, यानी कि दो तरह की नीतियाँ होती हैं, वास्तव में क्या है और क्या होना चाहिए। सकारात्मक और आदर्शात्मक विषय केंद्रीय आर्थिक समस्याओं के अध्ययन में निहित सकारात्मक और आदर्शात्मक पहलू या प्रश्न हैं जो एक दूसरे से अत्यंत निकटता से संबंधित हैं। जब कोई भी नीति बनाई जाती है तो सबसे पहले देखते हैं कि वास्तव में क्या स्थिति है, यानी कि जब आंकड़े इकट्ठे करे जाते हैं किसी भी समस्या के समाधान के लिए तो पहले ये देखा जाता है कि हमारे पास ये तो है और हमारी ये समस्या है और क्या होना चाहिए, आदर्शात्मक यानी क्या होना चाहिए, तो हमारी समस्या के समाधान के लिए हम तब उस विधि का प्रयोग करते हैं जिसे आदर्शात्मक आर्थिक विश्लेषण कहा जाता है। उसके बाद जो हमारा विधि आती है व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र। व्यष्टि अर्थशास्त्र की बात करें तो ये इसे हम सूक्ष्म अर्थशास्त्र भी कहते हैं और इसे मैक्रो इकोनॉमिक्स भी कहते हैं। व्यष्टि अर्थशास्त्र में हम बाजार में जो उपलब्ध विभिन्न वस्तुओं और सेवाएँ हैं, प्रोडक्शन की और सर्विसेज जो हैं, उसके विभिन्न आर्थिक अभिक्रेताओं के व्यवहार का अध्ययन करते हैं। किसका अध्ययन करते हैं? प्रोडक्शन का और सर्विसेज का अध्ययन हम करते हैं और साथ ही इनकी प्राइसेस कैसे निर्धारित होती हैं, डिसाइड होती हैं, उसका हम स्टडी करते हैं। यानी कि माइक्रो क्या है, माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या है, हम इसमें प्रोडक्शन का और सप्लाई का, सर्विसेज का और प्राइसेस का स्टडी करते हैं। मार्केट में प्राइसेस कैसे डिसाइड होती हैं इसकी स्टडी करते हैं। दूसरी तरफ आ, कुल निर्गत यानी प्रोडक्शन, एम्प्लॉयमेंट और समग्र कीमत आदि समग्र उपायों पर अपना ध्यान केंद्रित करते हुए जब पूरी अर्थव्यवस्था को समझने का प्रयास करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक्स कहते हैं। यानी कि पूरी अर्थव्यवस्था का जो स्टडी है, यानी कि कुल हमारा प्रोडक्शन कितना है, उसमें कितना हमने रोजगार लोगों को दिया है, या समग्र कीमत यानी एग्रीगेट प्राइस, एग्रीगेट प्राइस की जब हम स्टडी करते हैं तो वो क्षेत्र हमारा क्या कहलाता है, मैक्रो इकोनॉमिक्स कहलाता है। अगर हम इसे थोड़ा सा और डीपली समझने की कोशिश करें तो माइक्रो को हम सूक्ष्म कहते हैं और इसे हम समष्टि को वृहत कहते हैं।
छोटे पैमाने पर जो स्टडी है, यानी फर्मों की स्टडी हो गई, प्राइसेस की स्टडी हो गई, तो वो सब क्या कहलाता है? माइक्रो इकोनॉमिक्स। पूरी अर्थव्यवस्था का जब हम स्टडी करते हैं, नेशनल इनकम आदि है, एम्प्लॉयमेंट है, तो उसे क्या कहते हैं? मैक्रो इकोनॉमिक्स कहते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर आप मुझे पूछिएगा, जैसे ही मेरे को वक्त होगा तो मैं आपको इसका ज़रूर जवाब देने की कोशिश करूँगी किसी नेक्स्ट वीडियो में। अभी उसके बाद देखो यहाँ पर ये हमने देखा माइक्रो मैक्रो, वास्तविक अर्थव्यवस्था क्या है, आदर्शात्मक अर्थशास्त्र क्या है। इसी तरह की चीज़ें हम पूरी आगे की बुक में पढ़ने वाले हैं। अगर आप इसे बहुत सरलता से समझ लेंगे तो ये आपको बहुत ही आसान लगने वाला है। आप इसे रिपीट करके भी समझ सकते हो, आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ऐसी आशा करते हैं। और ये देखिए मैंने आपको अच्छे से यहाँ बताया भी है, आप इसके नोट्स भी बना सकते हो, शॉर्ट नोट्स बनाइए तो आपको बहुत आसानी से ये चैप्टर समझ में आ जाएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। Thank you for watching.